नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं S S C maker के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे maths के दोस्तों पांच अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो बार बार आपके परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। दोस्तों maths में कुछ सेट पैटर्न के प्रश्न होते हैं जो हमेशा एग्जाम में आते हैं, उन सभी प्रश्नों को इस वीडियो में हम शामिल किए हैं। और दोस्तों सभी प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए इस वीडियो में हम आपको बहुत ही आसान तरीका भी बताएंगे ताकि आपको मैथ के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए पेन उठाने की जरूरत ना पड़े। दोस्तों ये सारे क्वेश्चन आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए दोस्तों आप सभी प्रश्नों को ध्यान से देखिएगा और नोट जरूर करिएगा। आइए दोस्तों देखते हैं पहला प्रश्न। देखिएगा दोस्तों पहला प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ये यूपी ट्रिपल एस सी में दोस्तों ये बहुत बार रिपीट किया है। तो सिंपल क्वेश्चन है, ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, बस आपको क्या करना है एक बार प्रश्न को समझना है। देखिएगा प्रश्न पहले पढ़िए। प्रश्न है दोस्तों, एक गाड़ी में पच्चीस लीटर पेट्रोल डालने पर तीन सौ पचहत्तर किलोमीटर की दूरी तय की जा सकती है। पचपन लीटर पेट्रोल डालने पर कितनी दूरी तय की जा सकेगी? ध्यान दीजिएगा, ज्यादा कुछ नहीं है प्रश्न में। प्रश्न में यह बोला है ना, पच्चीस लीटर पेट्रोल डालने पर कितनी दूरी दोस्तों, तीन सौ पचहत्तर। तो ऐसे आप लिख सकते हैं दोस्तों, पच्चीस लीटर पेट्रोल डालने पर कितना, तीन सौ पचहत्तर। तो एक लीटर पेट्रोल डालने पे दोस्तों कितनी दूरी तय की जा सकेगी बताइएगा, तीन सौ पचहत्तर बटा क्या होगा दोस्तों, पच्चीस। ये क्या होगा, एक लीटर पेट्रोल डालने पे तय की जा सकेगी दूरी, ये आएगा। ठीक है, लेकिन पूछ क्या रहा है दोस्तों, हमसे पूछ रहा है पचपन लीटर पेट्रोल डालने पर कितनी दूरी तय की जा सकेगी। तो आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, तीन सौ पचहत्तर बटा क्या है दोस्तों ये पच्चीस, और कितने लीटर की बात कर रहे हैं दोस्तों पचपन, तो गुने हम क्या कर देंगे पचपन। बस इसी को कटा लीजिए, पचपन लीटर पेट्रोल डालने पर कितनी दूरी तय की जा सकेगी, आंसर आपका आ जाएगा। तो देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, आप ऐसे कटा सकते हैं पच्चीस से कम पच्चीस और यहां पे हो जाएगा बारह और दो यानी एक सौ पच्चीस, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, पचपन गुणे पंद्रह, तो पंद्रह से गुना करेंगे दोस्तों, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर का पांच हासिल सात, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, पचहत्तर सात क्या होगा दोस्तों बयासी, यानी कि आठ सौ पच्चीस किलोमीटर की दूरी दोस्तों तय की जा सकेगी पचपन लीटर पेट्रोल डालने पे। देखिए आठ सौ पच्चीस किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर बी में है आपका, ऑप्शन नंबर बी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, बस हम आपको समझाने के लिए दोस्तों इतना लिखे हैं, एग्जाम में आपको इतना लिखने की जरूरत नहीं है। बस आप देखेंगे पच्चीस लीटर में तीन सौ पचहत्तर, तो एक लीटर में क्या होगा दोस्तों तीन सौ पचहत्तर बटा पच्चीस, और पचपन लीटर की बात कर रहे हैं तो गुने कर देंगे पचपन, बस इसको कटा लेंगे तो दोस्तों क्या आ जाएगा आठ सौ पच्चीस आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है आठ सौ पच्चीस किलोमीटर, यही आंसर हो जाएगा। बस एग्जाम में इतना ही करना है। ठीक है, आपको ये नहीं लिखना है कि एक लीटर में कितना चला है इतना, ठीक है, बस ऐसे आप करेंगे डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। और हम उम्मीद करते हैं दोस्तों आप प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है और ऐसे प्रश्न हमेशा आते हैं।
तो प्रश्न को पहले ध्यान से देखिएगा। प्रश्न है दोस्तों, बारह गाय एक साथ सात दिनों में सात सौ छप्पन किलो घास खाती हैं, दस दिनों में पंद्रह गायों से कितनी घास खाई जाएंगी। तो यहाँ पे प्रश्न को समझने का प्रयास करिएगा। ये प्रश्न देखिए किस फॉर्मूले पे लगता है, एम वन डी वन बटा डब्ल्यू वन बराबर एम टू डी टू बटा डब्ल्यू टू। एम टू की जगह, एम वन की जगह कितनी गाय हैं, बारह गाय, ठीक है। डी वन की जगह कितना दिन, सात सौ सात दिन, और डब्ल्यू वन काम क्या कर रही है दोस्तों, खाने का, सात सौ छप्पन यहाँ पे आ जाएगा। फिर यहाँ पे एम टू की जगह पंद्रह और यहाँ पे दोस्तों डी टू की जगह क्या होगा दोस्तों, दस, और यहाँ पे डब्ल्यू टू का मान निकालना है। बस यही तो करना है, ज्यादा कुछ नहीं करना है। इसको डायरेक्ट हम फार्मूले पे लिखते हैं। देखिए फार्मूले पे कैसे रखेंगे, देखिएगा बारह गाय हैं दोस्तों, कितने दिनों में, सात दिनों में काम क्या कर रही है, सात सौ छप्पन किलो घास खाती है। कितना दोस्तों, सात सौ छप्पन। अब ध्यान दीजिएगा, ये सात सौ छप्पन है आपका, ध्यान दीजिए। और दूसरे स्टेप में बोल रहे हैं दोस्तों पंद्रह गाय है दस दिनों में, तो आप ऐसे लिख सकते हैं पंद्रह गुने दस, और कितनी घासें खाई जाएंगी, तो डब्ल्यू टू के जी मान लीजिए, या मान लीजिए दोस्तों यहाँ पे एक्स भी मान सकते हैं, ठीक है। कुछ नहीं करना है, बस इसी को कटाना है। कटाना हम आपको बताए हैं, कुछ नहीं करना है। देखिए बारह छके क्या होगा दोस्तों, बारह छके बहत्तर हो जाएगा, और यहाँ पे तीन बचा छत्तीस, बारह बारह तीन छत्तीस, फिर सात नवा ये तिरसठ, नौ बार में कट जाएगा। ये नौ दोस्तों नीचे है बराबर के इधर देखिएगा, बराबर के इधर भाग में, बराबर के उधर जाएगा तो क्या होगा, ऊपर जाके गुना में हो जाएगा। इस नौ को दोस्तों हम यहाँ से हटाएंगे तो ये क्या आ जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा, और डब्ल्यू टू यहाँ पे है तो यहाँ पे इधर चला जाएगा। तो डब्ल्यू टू बराबर क्या होगा दोस्तों बताइएगा, पंद्रह गुने दस गुने नौ, पंद्रह डहा में डेढ़ सौ, डेढ़ सौ गुने नौ करेंगे तो पंद्रह नौ एक सौ पैंतीस, तेरह सौ पचास, यानी डब्ल्यू टू बराबर दोस्तों क्या होगा, तेरह सौ पचास किलोग्राम। यही आंसर हो जाएगा। देखिए तेरह सौ पचास किलोग्राम किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर सी में है, तो आपका ऑप्शन नंबर सी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे, और इस टाइप के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। चलिए अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन आपको समझ में आ रहा है तो लाइक शेयर जरूर करिए। चैनल पे नए हैं दोस्तों तो चैनल को जरूर Subscribe कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए ताकि आगामी एग्जाम के लिए हम जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियो दे उसकी आपको नोटिफिकेशन मिले। तो अभी तक नहीं जुड़े हैं दोस्तों तो आप हमसे जरूर जुड़िए, इस चैनल से आपको बहुत लाभ मिलेगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में रिपीट किया है, तो एक बार ध्यान से पहले क्वेश्चन को पढ़िए। क्वेश्चन है दोस्तों, शिल्पा ने तीन घंटों के लिए बीस किलोमीटर प्रति घंटे की गति से और उतनी ही दूरी पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटे की गति से तय किया। शिल्पा की औसत गति किलोमीटर प्रति घंटा में ज्ञात करें कितना है। ध्यान दीजिए, कुछ नहीं करना है दोस्तों। देखिए शिल्पा क्या कर रही है, तीन घंटों के लिए बीस किलोमीटर प्रति घंटा, यानी कि तीन घंटे के लिए कितना चली है, बीस किलो, तो दूरी कितना की दोस्तों, साठ किलोमीटर दूरी तय की। ध्यान दीजिएगा, अब यहाँ पे कह रहे हैं उतनी ही दूरी पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा, तो साठ किलोमीटर दूरी दोस्तों पंद्रह की रफ्तार से जब जा रही है तो टाइम क्या लगेगा दोस्तों, पंद्रह चौको साठ, चार घंटा लगेगा। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे कितना घंटा लगेगा, चार घंटा। और यहाँ पे पहले वाले में कितना लगा है दोस्तों, तीन घंटा। दूरी कितना तय की है दोस्तों, साठ पहले की है, फिर उतना ही दूरी मतलब साठ और की, तो साठ और साठ जोड़ेंगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा, एक सौ बीस। ध्यान दीजिएगा, टोटल दूरी कितना चली, एक सौ बीस। समय टोटल कितना ली दोस्तों, तीन घंटा पहले और चार घंटा बाद में ले रही है, तो चार तीन क्या हो जाएगा, सात। बस यही हो जाएगा, औसत गति आ गया आपका। ज्यादा कुछ नहीं करना है, एक सौ बीस को सात से भाग करना है। तो एक सौ बीस को सात से कैसे भाग करेंगे, आप ऐसे लिख लीजिए, जो सिंपल भाग करने वाला जो तरीका होता है, ध्यान दीजिएगा। सात एकम दोस्तों क्या होगा, सात हो जाएगा। बारह में से सात कम करेंगे तो दोस्तों क्या होगा, पांच, और ये जीरो पचास हो जाएगा। फिर सात सत्ते क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे उनचास हो जाएगा, और पचास में से उनचास गया जाएगा तो क्या हो जाएगा, एक। तो इसको लिखेंगे कैसे दोस्तों, सही बटा में सत्रह सही एक बटा सात। ये क्या आया दोस्तों, किलोमीटर प्रति घंटा औसत गति हो गया। तो देखिए सत्रह से एक बटा सात किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर बी में है। तो आपका ऑप्शन नंबर बी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे, और इस टाइप के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। प्रश्नों को नोट जरूर करिए दोस्तों, और कौन से एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं नीचे कमेंट करके हमें जरूर बताइए। मन लगा के दोस्तों अच्छे से तैयारी करिए तभी सिलेक्शन होगा, ठीक है। जितना अच्छे से आप पढ़ेंगे उतने जल्दी आपकी सिलेक्शन होगी। तो अच्छे से पढ़ना है आप लोगों को, मन लगा के तैयारी करना है। चलिए चौथा क्वेश्चन देखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है, ऐसे प्रश्न भी हमेशा रिपीट होते हैं, पूछा गया प्रश्न है। प्रश्न है दोस्तों, दो सौ लीटर के अल्कोहल के घोल में तीस परसेंट अल्कोहल है, घोल में कितना और अल्कोहल मिला दिया जाए ताकि अल्कोहल की मात्रा घोल में पचास परसेंट बन जाए। देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, यहां पे प्रश्न समझिएगा। दो सौ लीटर है दोस्तों अल्कोहल का घोल, ठीक है, उसमें तीस परसेंट अल्कोहल है। बोल रहा है दोस्तों इसमें कितना और देखिएगा अल्कोहल मिला दिया जाए ताकि अल्कोहल की मात्रा पचास हो जाए। तीस से क्या करना है, पचास करना है, यानी बीस परसेंट की वृद्धि करना है। तो आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, आप ऐसे देखिए, यहाँ पे बोला है दो सौ लीटर है दोस्तों, इसमें क्या है तीस परसेंट अल्कोहल है। बोल रहा है कितना अल्कोहल मिला दिया जाए कि पचास परसेंट हो जाए। टोटल मात्रा कितनी है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा दो सौ है, और इसमें क्या करना है तीस से पचास करना है, वृद्धि कितने की करनी है बीस परसेंट की। तो दो सौ गुने बीस और बटा में क्या लिखते हैं दोस्तों हंड्रेड माइनस मिश्रण में नई अल्कोहल की मात्रा, यानी कि सौ में से पचास कम करेंगे तो क्या होगा पचास। इसी को नीचे ऐसे लिख दीजिए, ये शॉर्ट ट्रिक है, बस इसी को कटा लीजिए, आंसर आ जाएगा। पचास चौको दो सौ हो जाएगा, बीस चौको अस्सी हो जाएगा। आंसर क्या आएगा दोस्तों अस्सी लीटर। अस्सी लीटर दोस्तों अल्कोहल मिला देंगे तो मात्रा में अल्कोहल की मात्रा दोस्तों क्या हो जाएगा, मिश्रण में जो अल्कोहल की मात्रा होगा वो पचास परसेंट हो जाएगा। देखिए अस्सी लीटर किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर सी में, तो आपका ऑप्शन नंबर सी दोस्तों क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। चलिए आप चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एक बात और बता दूं दोस्तों, अगर आप मैथ बेसिक से जीरो लेवल से और चैप्टर वाइज पढ़ना चाहते हैं तो आप सेकंड वाले चैनल एग्जाम फिनिशर से जरूर जुड़ जाइए। दोस्तों एग्जाम फिनिशर का लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, लिंक पर क्लिक करके दोस्तों आप जाइएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चाहे तो आप यूट्यूब पे भी सर्च कर सकते हैं एग्जाम फिनिशर, सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए। दोस्तों उस चैनल पे बेसिक मैथ पार्ट वन से लेके पार्ट फाइव तक दिए हैं और उस चैनल पे दोस्तों परसेंटेज की भी फुल क्लास चली है, तो उस चैनल से भी जुड़ के आप लोग लाभ जरूर उठाइए, उस चैनल से आपको बहुत लाभ मिलेगा। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखिएगा, पांचवा क्वेश्चन है। पांचवा क्वेश्चन में कुछ नहीं है, डायरेक्ट आंसर दिया जाता है, लेकिन हम आपको पहले बेसिक कॉन्सेप्ट बता दे रहे हैं, फिर हम आपको शॉर्ट ट्रिक बताएंगे कि ऐसे प्रश्नों को पेन उठाने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आंसर कैसे देंगे। पहले प्रश्न को ध्यान से देखिएगा। प्रश्न है दोस्तों, यदि x minus one by x is equal to five तो x square plus one by x square का मान क्या होगा, ये पूछ रहा है। तो ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, आपको एक फॉर्मूला याद होगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक है, या एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर, ये चीज तो आपको पहले से ही पता होगा। तो यहां पे हम लिख देते हैं a minus B का दोस्तों क्या क्या बताना है, होल स्क्वायर। क्या होता है दोस्तों, a square plus b square minus two a b, यही होता है ना, यही आपको करना है। यहां पे जो दिया है दोस्तों x minus one by x बराबर फाइव, तो आप क्या करिए, दोनों पक्षों का स्क्वायर करिए। दोनों पक्षों का स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, x minus one by x का दोस्तों ये हो जाएगा होल स्क्वायर, इधर क्या होगा बराबर में फाइव का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे x minus one by x की जगह क्या करेंगे, x की जगह a और वन बाई एक्स की जगह b, यही रखना है दोस्तों, जैसे आपको फॉर्मूला में बताएं। तो ए स्क्वायर की जगह मतलब एक्स स्क्वायर हो जाएगा, एक्स स्क्वायर और क्या होगा दोस्तों प्लस बी स्क्वायर की जगह वन बाई एक्स स्क्वायर हो जाएगा, समझिएगा, ठीक है। उसके बाद से दोस्तों क्या है, माइनस टू ए बी है, तो माइनस टू गुने एक्स गुने वन बाई एक्स, यही होगा ना, ए की जगह एक्स है और बी की जगह वन बाई एक्स, समझ रहे हैं। और बराबर दोस्तों पांच का स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, पच्चीस होगा। ये देखिए एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, समझ रहे हैं। इधर क्या हुआ माइनस टू, अब देखिए माइनस टू दोस्तों ये जो है बराबर किधर जाएगा तो क्या होगा, प्लस टू हो जाएगा, और इधर बचेगा क्या दोस्तों, x square plus one by x square बराबर क्या होगा, पच्चीस प्लस दो हो जाएगा तो क्या हो जाएगा दोस्तों, सत्ताईस हो जाएगा। और हमें वैल्यू क्या बताना था दोस्तों, बताइएगा, हमें वैल्यू बताना है x square plus one by x square, तो उसका वैल्यू क्या आ गया दोस्तों, मान कितना आ गया, सत्ताईस आ गया। X square plus one by x square बराबर क्या आया दोस्तों, सत्ताईस। तो आंसर इसका क्या होगा, सत्ताईस। देखिए सत्ताईस किस ऑप्शन में देखेंगे, ऑप्शन नंबर बी में है, तो आपका ऑप्शन नंबर बी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे एग्जाम में। लेकिन इतना आपको नहीं करना है दोस्तों। आप एग्जाम में क्या करेंगे, यहाँ पे देख रहे हैं x minus one by x बराबर फाइव है, तो दोनों पक्षों का जब स्क्वायर करेंगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा, ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा प्लस वन बाई क्या होगा दोस्तों एक्स स्क्वायर, और प्लस यानी कि माइनस टू ए भी होता है, तो माइनस टू जब उधर जाएगा तो क्या होगा प्लस टू, और यहाँ पे पांच का स्क्वायर दोस्तों करेंगे तो पच्चीस, पच्चीस में दो जोड़ेंगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा सत्ताईस हो जाएगा। डायरेक्ट आप आंसर देंगे। डायरेक्ट आंसर देने के लिए क्या करेंगे दोस्तों, जब ऐसे पूछे तो यहाँ पे जो संख्या है ना दोस्तों इसको स्क्वायर कर दीजिए और दो जोड़ दीजिए, पच्चीस में दो जोड़ेंगे सत्ताईस, डायरेक्ट आप आंसर दे सकते हैं। कब आंसर ऐसे डायरेक्ट देंगे, जब आप क्वेश्चन की ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे तभी डायरेक्ट आंसर दे सकते हैं। ठीक है, तो ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी करिए, नहीं कर पा रहे हैं तो बोलेंगे तो हम आप लोगों के लिए प्रैक्टिस सेट की एक अलग क्लास लगा देंगे जिसमें हम ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी कराएंगे। ठीक है, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए, अच्छा लगा है लाइक शेयर दोस्तों जरूर करिए आपके पास जितने भी स्टडी रिलेटेड ग्रुप है। और एक बात और बता दूं दोस्तों, एसएससी मेकर के द्वारा एक स्पेशल ई बुक लॉन्च की गई है। ये ई बुक दोस्तों आपके आगामी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस ई बुक में पंद्रह सौ प्लस क्वेश्चन है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, जो हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं, उन्हीं प्रश्नों को इस ई बुक में शामिल किया गया है। इस ई बुक को दोस्तों लेके एक बार आप जरूर पढ़िए। लेंगे कहां से दोस्तों, इसका लिंक दोस्तों हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, लिंक पर क्लिक करके इसे जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। दोस्तों ई बुक की कीमत मात्र फोर्टी नाइन रुपीज है। अगर आपको डाउनलोड या पेमेंट करने में किसी प्रकार की समस्या होती है तो दोस्तों एसएससी मेकर का एक कस्टमर केयर नंबर है, इस नंबर पर आप कॉल करके बात भी कर सकते हैं। अब तक की दोस्तों ये बेस्ट ई बुक है, इसे एक बार लेकर आप जरूर पढ़िए, आपके एग्जाम में बहुत हेल्प मिलेगा। और एक बात और बता दूं, अगर आप रेलवे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों रेलवे एग्जाम के लिए हम फ्री में क्रैश कोर्स भी चलाए थे। क्रैश कोर्स वाला वीडियो आपको कहां मिलेगा दोस्तों, आप क्या करिएगा, देखिए आप एसएससी मेकर चैनल पे हैं, प्लेलिस्ट में जाएंगे तो रेलवे रीजनिंग क्रैश कोर्स के नाम से प्लेलिस्ट बना है जिसमें अड़तीस वीडियोज है। रेलवे मैथ क्रैश कोर्स के नाम से प्लेलिस्ट बना है, इसमें भी अड़तीस वीडियोज है। ये रेलवे के सिलेबस के अकॉर्डिंग है। एक बार दोस्तों इसे आप अच्छे तरीके से जरूर देख लीजिए, आपके एग्जाम में इससे भी बहुत हेल्प मिलेगा, क्योंकि इसमें सारे प्रीवियस ईयर के और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम कराए हैं, सारे कॉन्सेप्ट भी क्लियर किए हैं। मन लगा कि दोस्तों अच्छे से प्रिपरेशन करिए, कहीं भी समस्या आती है तो कमेंट करके बताइए, हम समस्या का समाधान जरूर निकालेंगे। बस आपको क्या करना है, अच्छे से पढ़ना है। ठीक है, तो वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करिएगा, अच्छा लगा है लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल से भी जुड़ जाइए। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में और भी इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।